आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, आज का सवाल है इसमें दिया हाइड्रोजन परमाणु की तीसरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन का वेग होगा। यानी कि हमें यहाँ पर बताना है कि जब हाइड्रोजन परमाणु का जो नाभिक है उसके चारों ओर जब इलेक्ट्रॉन चक्कर काटते हैं तो तीसरी कक्षा में जो उपस्थित होगा इलेक्ट्रॉन उसका हमें वेग बताना है। ठीक है, तो यानी कि वी थ्री हमें ज्ञात करना है। ठीक है, यानी तीसरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन का वेग, ये वी थ्री का मतलब होता है। ठीक है, तो अब देखो हमारे पास क्या होता है कि जब कोई हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन स्पीसीज यानी जिसमें एक इलेक्ट्रॉन हो, उसमें अगर कोई उस क, उस तत्व अथवा आयन का अगर कोई इलेक्ट्रॉन एनवी कक्षा में चक्कर काट रहा है तो एनवी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन का जो वेग होता है वह होता है हमारा वी नॉट गुणे जेड बटा एन, ये होता है। ठीक है, यहाँ पर वी नॉट क्या होता है? वी नॉट होता है पहली कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन का वेग। ठीक है, तो ये हमारा फिक्स होता है यानी नियत होता है, इसका मान होता है 2.16, ठीक है, 2.16 गुणे दस की घाते छः मीटर प्रति सेकंड, ये इसका मान होता है वी नॉट का। ये होता है पहली कक्षा में, यानी कि जब हम ग्राउंड अवस्था में होते हैं, या ठीक है, यानी पहली कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन का वेग होता है। ठीक, अब देखो यहाँ पर ये मीटर में दिया है और हमारे ऑप्शन सेंटीमीटर में दिए हुए हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको बदल लेंगे। ठीक है, एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर, यानी दस की घाते दो मीटर, दो, दो सेंटीमीटर, तो क्या हो जाएगा, दस की घाते आठ सेंटीमीटर प्रति सेकंड हो जाएगा ना ये। ठीक, तो हमने इसे बदल लिया सेंटीमीटर में। अब देखो क्या है कि यहाँ पर तीसरी कक्षा में दी है। अब यहाँ पर ध्यान रहे कि ये जो जेड होता है, जेड हमारा होता है परमाणु क्रमांक, ठीक, और एन होता है कक्षा, कक्षा की संख्या। ठीक, तो अब देखो यहाँ पर हमें वी थ्री निकालना है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, वी नॉट गुणे जेड कितना है अपने पास, जेड हमें यहाँ पर कितना है, हाइड्रोजन है तो एक हो गया, एन कितना हो गया, ये तो तीन है ना, तीसरी कक्षा में है, तो ये हो जाएगा वी नॉट गुणे एक बटा तीन। अब देखो वी नॉट का मान तो हमने निकाल लिया है पहले ही, तो वी नॉट का मान कितना है हमारे पास, ये तो हमें पता है टू पॉइंट वन सिक्स गुणे दस की घाते आठ, ठीक है, ये है, बटा क्या हो जाएगा तीन, ये होगा हमारा वी थ्री. अब अगर इसे हम हल करेंगे तो ये हमें यहाँ से प्राप्त होता है सात दशमलव, ठीक है, सात दशमलव नौ गुणे दस की घाते सात सेंटीमीटर प्रति सेकेंड, ये प्राप्त होता है यहाँ से हमें। तो इसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो जो हमारा ऑप्शन नंबर तीसरा है ये सही होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।